Hello hello everyone, very welcome. So guys, UGC NET exam paper 1 की हम यहाँ पर क्लास करेंगे और अभी हमारा चल रहा है PDE, people development and environment, लोक विकास और पर्यावरण। गाइस हमारी आज ये पीडी की तीसरी क्लास है और इससे पहले हमने टू क्लास कंप्लीट कर लिया है, दो क्लास हमने कर लिया है, आज हमारा तीसरा क्लास है। जिन लोगों ने अभी तक इससे पहले की क्लास नहीं देखी, डिस्क्रिप्शन पर जाइए, playlist का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से सारी क्लासेस को एक्सेस कर सकते हैं। गाइस हमारा यहाँ पे teaching aptitude, research aptitude, communication, ICT complete हो गया है और अभी हमारा पीडी चल रहा है। देखिए गाइस, सबसे पहला काम है आपका, आपने क्या करना है, Telegram channel को ज्वाइन करना है। डिस्क्रिप्शन पर जाइए, टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं या फिर देखिए आप सर्च कर सकते हैं टेलीग्राम पे this is study, आपको मिल जाएगा। और Telegram channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, ज्वाइन कर लीजिए और इंस्टाग्राम पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं, आपको सर्च करना है this is study. So guys देखिए, क्लास को लाइक करना ना भूले और अपने दोस्तों में, अपने फ्रेंड्स में शेयर करना ना भूले और इस यूट्यूब चैनल को, इस प्लेटफॉर्म को, इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए। देखिए आप बेल आइकन को प्रेस नहीं करेंगे तो आपको नेक्स्ट क्लास का notification प्रोवाइड नहीं हो पाएगा, इसीलिए बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए। सो गाइस क्लास को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले की क्लास में हमने पढ़ा था पर्यावरण क्या है, पर्यावरण के कारण पढ़े थे हमने, प्रदूषण के कारण पढ़े पढ़े थे कि पर्यावरण किन कारणों से प्रदूषित होता है, ये सारा कुछ हमने पढ़ लिया था एनवायरनमेंट को। आज हम पढ़ेंगे नदी संरक्षण योजना, यानी कि नदी को संरक्षित किस तरह से किया जाता है और कब कब किया गया था और सरकार की कौन कौन सी योजना लागू हुई थी या चलाई गई थी, सरकार के द्वारा परियोजना चलाई गई थी। तो गाइस सबसे पहली बात, जो लोग पहली बार आए हैं क्लास को लाइक जरूर कीजिए और इस प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो देखिए क्लास को स्टार्ट करते हैं, नदी संरक्षण योजना। तो देखिए सबसे पहली बात, गंगा को कब संरक्षित करने का कार्य किया गया? सबसे पहला जो गंगा को संरक्षित करने का जो कार्य किया गया, कब किया गया? तो देखिए 1985 में गंगा कार्य योजना के रूप में शुरू किया गया। गंगा को संरक्षित करने के लिए 1985 में गंगा कार्य योजना के रूप में शुरू किया गया। कब किया गया? 1985 में। बहुत बार क्वेश्चन ये पूछ लिया जाता है कि गंगा कार्य योजना कार्य योजना के रूप में शुरू कब किया गया था, तो आपको याद रखना है कि 1985 में शुरू किया गया था। अब देखिए उन्नीस सौ छियानवे में राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना के तहत अन्य नदियों में विस्तार हुआ। बहुत बार क्वेश्चन ये भी पूछ ली, पूछ पूछ लिया जाता है कि राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना के तहत अन्य नदियों में विस्तार कब हुआ था, तो आपको याद रखना है उन्नीस सौ छियानवे में हुआ था। ठीक है, और बहुत बहुत बार ये भी क्वेश्चन पूछ लिया था कि पहली बार गंगा नदी को संरक्षित करने का कार्य कब शुरू किया गया था, तो आपको याद रखना है उन्नीस सौ पिचासी में। ठीक है, याद रखना है, दोनों लाइन आपको अच्छे से समझना है और अच्छे से याद रखना है। देखिए नदी संरक्षण योजना, इसका उद्देश्य क्या था? तो नदियों की जल की गुणवत्ता में सुधार करना था और जो नालों से जो मल के बहाव को रोकना था। आपने देखा होगा बहुत पहले क्या होता था, जो फैक्ट्रियों से जो गंदगी निकलता था, गंदा नाला निकलता था, वो किसी नदी नदी में मिला दिया जाता था। ठीक है, पहले ऐसा होता था, हालांकि अब ऐसा नहीं होता है, अब उसका एक प्रबंधन किया गया है। ठीक है, तो इन्हीं नालों नालों से जो मल निकलता है उसको रोकना और सस्ते शौचालय का निर्माण करना। क्या करना, जो जहां पर आम पब्लिक जाती है, रेगुलर जाती है, जो सस्ते शौचालय होते हैं शहरों में, कस्बों में, उनका निर्माण करना और नदी के घाटों का सुधार करना, नदी के किनारे जो घाट होते हैं उनमें सुधार करना और झीलों का प्रबंधन करना। ये सारा उद्देश्य किसका था? नदी संरक्षण योजना का उद्देश्य था। समझ गए ना? अब देखिए नमामि गंगे परियोजना, नमामि गंगा परियोजना या गंगे परियोजना, तो कब शुरू किया गया था नमामि गंगे परियोजना? नमामि गंगे जो परियोजना थी वो कब शुरू की गई थी? जून 2014 में। ठीक है, जून 2014 में शुरू किया गया था, जून 2014 में शुरू किया गया था और भारत सरकार की क्या थी? परियोजना थी। ठीक है, नमामि गंगे परियोजना कब शुरू की गई थी? जून 2014 में, और भारत सरकार की यह योजना थी। ठीक है, गंगा नदी को समग्र तौर पर संरक्षित और स्वच्छ रखने का उद्देश्य था। जो नमामि गंगे परियोजना थी इसका उद्देश्य क्या था? नमामि गंगे का उद्देश्य क्या था? नदी को संरक्षित रखना, गंगा नदी को संरक्षित रखना और स्वच्छ रखना नमामि गंगे का उद्देश्य था। और इस पर खर्चा कितना किया गया था? बीस हजार करोड़ रुपए खर्च किया गया था। और कब तक किया गया था? वर्ष 2019 तक, 2019 तक बीस हजार करोड़ खर्च किया गया था नमामि गंगे परियोजना में। ठीक है, सरकार ने जो नदी के किनारे जो बसे लोग हैं इनको भी शामिल किया था नमामि गंगा परियोजना में। और देखिए स्वच्छ गंगा राष्ट्रीय मिशन एनएमसीजी एनएमसीजी के तहत यह लागू हुआ था। ठीक है, याद रखना है आपको। और ट्रैश स्कैमर की स्थापना छह स्थानों में की जाएगी।
कितने स्थानों में? छह स्थानों में की जाएगी। नदी के प्रदूषण को कम करना और कचरे की शोधन, यानी कि कचरे का शोधन करना और उसे पुनर्चक्रित करने के उपायों की योजना है। क्या है? नमामि गंगे परियोजना क्या है? समझ गए ना कि नदी के जो, नदी में जो प्रदूषण हो रहा है उसको कम करना, कचरे की शोधन और उसे पुनर्चक्रित करने के उपायों की योजना है। इतना आप समझ गए ना? गाइस देखिए यहाँ पर जो आपको क्लास यहाँ पर पढ़ाई जा रही है, देखिए आपके Syllabus के अकॉर्डिंग यहाँ पे सारा कुछ यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है। सारे टॉपिक यहाँ पर, सारे यूनिट के सारे टॉपिक को अच्छे से कवर किया जा रहा है। गाइस यही कंटेंट आपको पेड कोर्स में प्रोवाइड किया जाता है। जो बच्चे यहाँ पे पढ़ रहे हैं, जिनको जो बहुत टाइम से पढ़ रहे हैं, उनको मालूम होगा यही कंटेंट आपको पेड कोर्स में प्रोवाइड किया जाता है, लेकिन यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर प्रोवाइड किया जा रहा है। कोई भी फीस आपसे नहीं ली जा रही है और फ्री फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है। लेकिन बड़ा अफसोस है, बहुत दुख है इस बात का कि बहुत सारे स्टूडेंट्स की नज़र इन नोट्स पे, इन क्लास पे नहीं गई है। मैं आपसे इसीलिए कहता हूँ कि शेयर कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, लेकिन क्या कहें, आप शेयर ही कर, शेयर करते ही नहीं हो। बहुत बार कहा है मैंने, लेकिन कुछ बच्चे हैं जो शेयर बिल्कुल भी नहीं करते हैं। ऐसा ना करें, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में ताकि वो भी यहाँ पर क्लास को ले पाए। ठीक है, अब देखिए मृदा प्रदूषण, सारा कुछ आपके Syllabus के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है। मृदा प्रदूषण, देखिए मृदा प्रदूषण से क्या होता है, सबसे पहली बात तो जो हानि होती है वो क्या होती है, मृदा की गुणवत्ता को हानि पहुंचाने वाला प्रदूषण होता है। मृदा प्रदूषण, मृदा प्रदूषण क्या होता है, मृदा की जो गुणवत्ता होती है उसको हानि पहुंचाने वाला प्रदूषण होता है, जिससे खेती की उत्पादन क्षमता में कमी हो जाती है, खेती की उत्पादन क्षमता कम हो जाती है, और जिससे क्या होता है, जो उत्पादन क्षमता है वो बिल्कुल ही कम हो जाती है। ठीक है, जिससे क्या होता है, जो अनाज है वो उसका उत्पादन बहुत कम हो जाता है। ठीक है, जब उत्पादन क्षमता कम हो जाएगी मिट्टी की तो अनाज का उत्पादन भी बहुत कम होगा। ठीक है, घरेलू कूड़े, बचे हुए खाने पीने के विलयन उत्सर्ग, यानी कि जो घर का कूड़ा है यदि हमने खेत में डाल दिया और जो खाने पीने का जो सामान है बच गया है, खाने पीने की चीजें हैं, जैसे हमने पकाया हुआ खाना बच गया घर में, तो हमने क्या कर दिया, खेत में डाल दिया। इससे क्या होगा, विलयन उत्सर्ग होगा। क्या होगा, उत्सर्ग होगा। और उद्योगों से जो आने वाले अपशिष्ट हैं, यानी कि फैक्ट्रियों से जो आने वाले अपशिष्ट हैं, वो मृदा को क्या करते हैं, प्रदूषित करते हैं। ये सारे कारण क्या हैं, मृदा प्रदूषण के कारण बनते हैं। ठीक है, कृषि में प्रयुक्त कीटनाशी, यानी कि जो हम एग्रीकल्चर में, कृषि में जो रासायनिक खाद का प्रयोग करते हैं, रासायनिक उर्वरक का प्रयोग करते हैं, इससे भी मृदा प्रदूषित होती है। खरपतवार नाशी द्वारा भी मृदा प्रदूषित हो सकती है। ठीक है, ठीक है, मेरी ना वर्ड्स भी ना इधर उधर जा रहे हैं, पता नहीं क्यों। ठीक है, इससे क्या होता है, मृदा प्रदूषित होती है। अधिक जल जमाव और लवण की अधिकता से भी मृदा क्या होती है, प्रदूषित हो सकती है। अधिक जल जमाव और लवण की अधिकता से भी क्या होती है, मृदा प्रदूषित हो सकती है। अब देखिए मृदा प्रदूषण के प्रभाव क्या क्या प्रभाव हैं मृदा प्रदूषण के। तो देखिए मृदा प्रदूषण मानव और पशु पौधों को भी प्रभावित करता है। किस तरह से प्रभावित करता है, देखिए खेत में यदि मिट्टी प्रदू-, मृदा प्रदूषित होती है, मिट्टी प्रदूषित होती है तो उत्पादन क्षमता, उत्पादन क्षमता कम होगी, उत्पादन क्षमता कम होगी तो अनाज की पैदावार कम होगी, जिससे क्या होगा, मानव, मानव पर प्रभाव पड़ेगा और मानव के साथ साथ पशु और पौधों को भी प्रभावित होंगे, उन पर भी प्रभाव पड़ेगा। मृदा के मौलिक गुणों की हानि हो, होने से, होने से उत्पादन क्षमता में क्या होती है, कमी हो सकती है। मृदा के मौलिक गुणों की हानि होने से उत्पादन क्षमता में कमी हो सकती है। वनस्पति और फसलों को, को भी प्रदूषित करने और उनके विकास को रोका रोका, रोक सकता है। यानी कि वनस्पति और फसलों को भी प्रदूषित करके जो वनस्पति और फसलों का जो विकास होना है वो क्या होगा, रुक जाएगा। प्रदूषण से क्या होगा, रुक जाएगा और मनुष्यों पर भी मृदा प्रदूषण का बुरा प्रभाव पड़ता है, मैंने आपको पहले ही बता दिया है। अब देखिए मृदा प्रदूषण के नियंत्रण के उपाय, यानी कि मृदा प्रदूषण के नियंत्रण के क्या-क्या उपाय हैं। तो जैविक खाद का प्रयोग करने से मृदा प्रदूषण को कम किया जा सकता है। ठीक है, यानी कि हमें क्या करना है, रासायनिक खाद का, रासायनिक उर्वरक का उपयोग नहीं करना है, ज्यादा मात्रा में जैविक खाद का प्रयोग करना है, जिससे क्या होगा, मृदा प्रदूषण बहुत कम हो सकता है। अपशिष्टों को सही तरीके से प्रबंधित करने और उचित उपचार के साथ उन्हें निस्तारित करने से बचाव हो सकता है। यानी कि अपशिष्टों को सही तरीके से उनका क्या करना है, प्रबंध करना है, उनका प्रबंधन करना है, जिससे क्या हो, उचित उपचार के साथ उन्हें क्या किया जाए, निस्तारित करने से बचाव हो सकता है, यानी कि बचाया जा सकता है। शहरी कचरे का, जो शहर में होने वाला कचरा है उसका क्या किया जाना चाहिए, विद्युत उत्पादन और खाद उत्पादन करके प्रदूषण को कम किया जाना चाहिए। ठीक है, कृषि में कीटनाशकों का सतत और संयमित प्रयोग करने से मृदा प्रदूषण को रोका, रोक, रोका जा सकता है। कृषि में जो कीटनाशकों का जो सतत और संयमित, संयमित का मतलब है नियंत्रित प्रयोग करना चाहिए। जो रासायनिक उर्वरक या कीटनाशकों को, कीटनाशकों का जो प्रयोग करते हैं वो नियंत्रित मात्रा में करना चाहिए। ठीक है, मृदा प्रदूषण को रोक, इससे रोका जा सकता है, रोकने में उपयोग किया जा सकता है। ठीक है, अब है भूमिगत जल प्रदूषण, ठीक है, भूमिगत जल प्रदूषण। सबसे पहली बात, भूमिगत जल प्रदूषण क्या होता है, ठीक है, क्या होता है भूमिगत जल प्रदूषण? तो देखिए, भूमिगत जल प्रदूषण अपशिष्ट और उद्योग, औद्योगिक विषाणु और कृषि उपयोग से उत्पन्न होता है। जो भूमिगत जल प्रदूषण होता है, जो औद्योगिक विषाणु यानी कि जो उद्योग फैक्ट्रियों से जो अपशिष्ट निकलते हैं और भूमिगत जल में मिल जाते हैं, तो उससे क्या होता है, भूमिगत जल प्रदूषित होता है। और कृषि उपयोग से भी क्या होता है, भूमिगत जल प्रदूषित होता है। कैसे? अब देखिए, ऊपर ऊपर खेत है, ये क्या है, खेत है, नीचे क्या है, पानी का स्रोत है, क्या है, पानी का स्रोत है। अब देखिए हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, इन खेतों में क्या कर रहे हैं हम, यहाँ पर रासायनिक उर्वरक, रासायनिक खाद का प्रयोग कर रहे हैं और इससे क्या हो रहा है, जो नीचे जल स्रोत है, जो जल है, ये क्या हो रहा है, प्रदूषित हो रहा है, भूमिगत जल प्रदूषण हो रहा है। समझ गए ना, भूमिगत जल प्रदूषण हो रहा है। तो जल में मिले अपशिष्ट भूमिगत जल को प्रदूषित का, प्रदूषण का कारण बनता है। अब जो अपशिष्ट जल स्रोतों में मिल जाएंगे, ये क्या होगा, भूमिगत जल का प्रदूषण का कारण बनेगा। क्या बनेगा, प्रदूषण का कारण बनेगा, ठीक है। याद रखेगा, आर्सेनिक और नाइट्रेट जैसे प्रदूषक प्रदूषक भूजल में प्रविष्ट होकर स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकते हैं। जो आर्सेनिक और नाइट्रेट नाइट्रेट जैसे जो प्रदूषक हैं वो भूजल में प्रविष्ट होकर क्या करेंगे, स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकते हैं, ठीक है। इतना आपको समझ आ गया ना। अब देखिए नियंत्रण के उपाय, नियंत्रण के क्या उपाय हो सकते हैं। पेन भी नहीं आज, पता नहीं क्यों पेन सही से नहीं चल रहा है। नियंत्रण के उपाय, तो क्या भूमिगत जल को प्रदूषित होने से कैसे नियंत्रित किया जा सकता है? भूजल का नियंत्रण करने के लिए जल संसाधनों का सही उपयोग करना अति आवश्यक है। भूजल का नियंत्रण करने के लिए जल संसाधनों का सही उपयोग करना आवश्यक है। प्रदूषित जल का पुनः औद्योगिक प्रदूषण को नियंत्रित करने के उपाय अपनाने से भूमिगत जल प्रदूषण को कम किया जा सकता है। ठीक है, जो प्रदूषित जल का पुनः और औद्योगिक प्रदूषण को नियंत्रित करने के उपाय अपनाने चाहिए, जिससे क्या होगा, भूमिगत जल का जो प्रदूषण है वो कम हो जाएगा। ये बात आपको अच्छे से समझ आ गई ना। तो गाइस देखिए, जिन लोगों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है जल्दी से लाइक कर लीजिए, और जो पहली बार यहाँ पर आए हैं इस प्लेटफॉर्म को, इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अब देखिए लास्ट हमारा सेकंड टॉपिक है रेडियोधर्मी प्रदूषण का पर, परिभाषा और प्रकार, यानी कि रेडियोधर्मी प्रदूषण की क्या परिभाषा है और कितने प्रकार का होता है। पीडीएफ आपको मिल जाएगा, क्लास के लास्ट में मैं आपको बता दूंगा कि पीडीएफ आपको कहां मिलेगी। ठीक है, अब देखिए रेडियोधर्मी प्रदूषण, मैं पानी बहुत ज़्यादा पीता हूँ, आप सभी को मालूम है। अब देखिए, देखो रेडियो धर्मी प्रदूषण एक प्रकार का प्रदूषण है। क्या है? एक रेडियो धर्मी जो प्रदूषण है वो क्या है? एक प्रकार का प्रदूषण है। कैसा प्रदूषण है? रेडियो एक्टिव पदार्थों से उत्पन्न होने वाले विकिरण, यानी कि जो रेडिएशन के कारण होता है। किसके कारण होता है? रेडिएशन के कारण होता है। आपने एक बात सुनी होगी, जब 5G की टेस्टिंग चल रही थी उस समय किसी स्टेट में, किसी शहर में या स्टेट में बहुत सारे जो पक्षी थे उनकी डेथ हो गई थी, उन सभी पक्षियों की डेथ हो गई थी। और कुछ लोग कह रहे थे कि 5G की टेस्टिंग से ये हो रहा था। ये बात कितनी सच है, कितना झूठ है, इस बारे में मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन मैंने ऐसा सुना था, ऐसा मैंने यूट्यूब पे और एक आर्टिकल में भी पढ़ा था कि 5G testing के कारण ये सारा कुछ हो रहा है। अब कितना सच है कितना झूठ है ये मुझे मालूम नहीं है। तो जो देखिए रेडिएशन के कारण, यदि ऐसा सच में हुआ होगा तो जो देखिए रेडिएशन के कारण जो प्रदूषित होता है, प्रदूषण होता है, उसी को रेडियोधर्मी प्रदूषण कहा जाता है। ठीक है, समझ गए ना? इतना आपको समझ आ गया ना कि रेडियोधर्मी प्रदूषण क्या होता है। ये मैंने ये मैंने एग्जाम्पल दिया है, ठीक है, जो 5G testing का मैंने एग्जाम्पल दिया है, जो रेडिएशन के कारण हुआ है, ये रेडियोधर्मी प्रदूषण है। ठीक है, हालांकि ये किस बात में कितनी सच्चाई है इस बात की पुष्टि नहीं की जा सकती अभी। ठीक है, तो यह प्रदूषण विभिन्न प्रकार के रेडियो एक्टिव पदार्थों जैसे कि यूरेनियम, थोरियम, प्लूटोनियम आदि से निकलते हैं। किस किस से? यूरेनियम, थोरियम, प्लूटोनियम आदि से निकलते हैं। रेडियोधर्मी प्रदूषण को मापने की इकाई रोंटोजन, देखिए रोंटोजन होती है। क्या होती है? रोंटोजन होती है। रेडियोधर्मी प्रदूषण को मापन की इकाई रोंटोजन होती है। यह प्रदूषण स्वतः होने वाले प्रदूषण और मानव जनित प्रदूषण दोनों हो सकते हैं। ठीक है, यह प्रदूषण स्वतः होने वाले प्रदूषण और मानव जनित प्रदूषण दोनों हो सकते हैं। अब देखिए रेडियोधर्मी प्रदूषण के कारण क्या है, क्या हो सकते हैं। तो देखिए मानव जनित प्रदूषण, तो मानव जनित प्रदूषण प्रदूषण परमाणु रिएक्टरों से होने वाले रिसीव, प्लूटोनियम शुद्धिकरण और नाभिकीय प्रयोग, आणविक ऊर्जा संयंत्र, औषधि विज्ञान, रेडियोधर्मी पदार्थों के उत्खनन और परमाणु बमों के विस्फोट से होता है। ठीक है, देखिए हिरोशिमा और नागासाकी में जो परमाणु विस्फोट हुए थे, जो परमाणु हमला किया गया था, परमाणु आक्रमण किया गया था, हमला किया गया था, उससे क्या हुआ वहां पर?
क्या हुआ था? रेडियोधर्मी प्रदूषण हुआ, जिसका प्रभाव अभी तक देखने को मिलता है। वहां पर कहा जाता है कि हैंडीकैप बच्चे बहुत ज्यादा पैदा होते हैं। किसके कारण हुआ? परमाणु बम के कारण हुआ। परमाणु बम जब ब्लास्ट हुआ तो उसका प्रभाव के कारण क्या हुआ? वहां पर रेडिएशन के कारण, परमाणु बम के रेडिएशन के कारण क्या हुआ था? रेडियोधर्मी प्रदूषण के सॉरी रेडियोधर्मी प्रदूषण हुआ, जिससे क्या हुआ, वहां के मानव में, मतलब यहाँ वहां के जो इन्वायरमेंट में बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा और अभी तक प्रभाव है। अभी तक वहां पर हैंडीकैप बच्चे वहां पर होते हैं, ऐसा कहा जाता है। तो समझ गए ना रेडियोधर्मी प्रदूषण क्या है, किन कारणों से होता है, ठीक है। जो रिएक्टरों से जो होने, परमाणु रिएक्टरों से जो होने वाले रिसाव है उसके कारण होता है, ठीक है। अब देखिए प्राकृतिक जनित प्रदूषण, सूर्य की किरणों के कारण पृथ्वी के गर्भ में छिपे रेडियोधर्मी पदार्थों के कारण, जैसे कि रेडियो 224, यूरेनियम 238, पोटेशियम 40 आदि प्राकृतिक, सॉरी यहाँ पे प्रकृति लिखा हुआ है, प्राकृतिक होना था लेकिन प्रकृति जनित प्रदूषण होता है, ठीक है। ये समझ गए ना आप अच्छे से। अब देखिए रेडियोधर्मी प्रदूषण के प्रभाव क्या क्या हैं, किस तरह का प्रभाव पड़ता है। तो देखिए इसके बहुत खतरनाक प्रभाव पड़ते हैं, बहुत ही खतरनाक रोग होते हैं। यह प्रदूषण मनुष्य के अस्तित्व कैंसर, रक्त कैंसर, ट्यूबरक्लोसिस यानी कि ट्यूबरक्लोसिस जिसे क्या कहा जाता है, छाया रोग कहा जाता है, यानी कि स्किन प्रॉब्लम होती है, आदि खतरनाक रोगों का प्रसार का कारण बन सकता है, ठीक है। रेडियोधर्मी प्रदूषण से क्या होता है, कैंसर, जैसे ब्लड कैंसर हो गया, अस्थि कैंसर हो गया, स्किन कैंसर हो गया, सारी चीज़ें यहाँ पर मतलब रेडियोधर्मी प्रदूषण के कारण होता है। जीवधारियों में परिवर्तन, ठीक है, जीवधारियों में परिवर्तन होता है। रेडियोधर्मी प्रदूषण के कारण जिन और गुणसूत्रों में नकारात्मक उत्परिवर्तन हो सकता है, ठीक है। गर्भावस्था में दिक्कतें, यानी कि जो जो प्रेग्नेंट महिलाएं होती हैं, गर्भवती महिलाएं होती हैं, उनके गर्भावस्था में दिक्कतें होती है। रेडियोधर्मी प्रदूषण के कारण बच्चों की गर्भावस्था में मृत्यु हो सकती है। तो आपने देखा होगा जब कभी आप एक्सरे कराने जाते हैं तो वहाँ पर लिखा रहता है, एक पर्चा या एक बोर्ड लिखा रहता है, वहाँ पर लिखा हुआ रहता है कि गर्भवती गर्भवती महिलाएं गर्भवती महिलाएं एक्सरे इस एरिया से थोड़ा दूर रहे, क्योंकि जो एक्सरे की जो रेडिएशन होती है वो सीधा कहाँ कहाँ पर इफेक्ट करता है, कहाँ प्रभाव डालता है, गर्भ अवस्था में प्रभाव डालता है, ठीक है, जिससे बच्चे की मृत्यु भी हो सकती है। और दीर्घकालिक प्रभाव, यह प्रदूषण धीरे धीरे कई वर्षों से कई वर्षों में लकवे, मैंने कहा था ना लकवे, यानी कि हैंडीकैप कहा जाता है ना कि क्या है, नागासाकी और हिरोशिमा में वहां पर बच्चे क्या होते हैं, पैरालाइज उनको बहुत ज्यादा होता है, हैंडीकैप बच्चे होते हैं। लकवे, गूंगापन, बहरापन आदि के रूप में प्रकट हो सकता है। ये क्या है, दीर्घकालिक प्रभाव है, बहुत लंबा प्रभाव है। इतना आप अच्छे से समझ गए होंगे ना। अब देखिए रेडियोधर्मी प्रदूषण के नियंत्रण के उपाय क्या क्या उपाय हैं। तो परमाणु अस्त्रों का प्रति, प्रतिबंध, आपने देखा होगा बहुत सारे देशों के पास परमाणु हथियार हैं, परमाणु अस्त्र हैं, जिन पे क्या होना चाहिए, प्रतिबंध होना चाहिए, पहली बात, ठीक है, प्रतिबंध होना चाहिए। हालांकि हर देश के पास अपना परमाणु हथियार है। अब ये परमाणु हथियार क्यों बनाए गए हैं, किस लिए बनाए गए हैं, इस बात को आप भली भांति समझते हैं। अस्त्रों का उत्पादन और प्रयोग पूरी तरह से प्रतिबंध किया जाना चाहिए, बिल्कुल बंद किया जाना चाहिए, प्रतिबंध किया जाना चाहिए। रेडियो एक्टिव अपशिष्ट का सुरक्षित निस्तारण, यानी कि जो रेडियो एक्टिव अपशिष्ट को सही ढंग से सुरक्षित निस्तारित निस्तारित करना चाहिए। सुरक्षित उपकरण, मानव प्रयोग के उपकरणों को रेडियोधर्मिता से मुक्त बनाकर उपयोग करना चाहिए। और सुरक्षा के उपाय, यूवी विकिरणों से बचने के लिए चश्मे पहनना चाहिए और जहां रेडियोधर्मी प्रदूषण हो वहां कार्य को जल्दी समाप्त करना चाहिए। जहां पर यू जो यूवी रेडिएशन होती है, यूवी विकिरण से बचने के लिए हमेशा चश्मे का प्रयोग करना चाहिए। आपने देखा होगा जब कभी भी किसी के आंख का ऑपरेशन होता है तो डॉक्टर कहता है ना कि चश्मे का प्रयोग करना है, धूप में नहीं निकलना है, चश्मे का प्रयोग करना है यदि आप बाहर निकलते हैं, बाहर निकलते हो, सॉरी। तो देखिए क्यों कहते हैं, क्योंकि सूरज से यूवी किरण जो आती है, विकिरण आती है, वो आंखों पे प्रभाव डालती है, तो रेडियोधर्मी प्रदूषण हो सकता है, ठीक है। वहां कार्य को जल्दी समाप्त करना चाहिए, मतलब वहां पर जो भी कार्य है जल्दी समाप्त करना चाहिए जहां पे यूवी विकिरण होती है। यही इसके सुरक्षा के उपाय हैं। समझ गए ना, समझ आ रहा है ना इतना? चलिए बहुत अच्छी बात है। अब देखिए नियंत्रित विसर्जन, रेडियोधर्मी वाले जो पदार्थ हैं उनको समुद्र समुद्र, नदी, जल आदि में सही ढंग से विसर्जित ना करके उचित नियंत्रण नियंत्रण बनाना चाहिए। देखिए जो रेडियो धर्म जो रेडियो धर्मिता वाले जो पदार्थ हैं उनको समुद्र या नदी, जल आदि में सही ढंग से विसर्ज सॉरी विसर्जित ना करके उनको उचित नियंत्रण करना चाहिए। और परिवहन के प्रतिबंध, रिएक्टरों, रिसाव, रेडियो एक्टिव ईंधन, आइसोटोपों का परिवहन और उपयोग का प्रतिबंध लगाना चाहिए। सुरक्षित रिएक्टर स्थापन, यानी कि आणविक रिएक्टरों की स्थापना और मानव आबादी से दूर होनी चाहिए। जहां पर जो आणविक रिएक्टरों का उपयोग किया जा किया जाता है वो मानव आबादी से बहुत दूर किया जाना चाहिए, ठीक है। डायनोकोकस रेडियो रेडियो रेंस का प्रयोग डायनोकोकस रेडियो ड्यूरिन्स, सॉरी ये रेडियो ड्यूरिन्स लिखा हुआ है, रेडियो ड्यूरिन्स, डायनोकोकस रेडियो ड्यूरिन्स का प्रयोग को प्रदूषण के नियंत्रण के लिए प्रयुक्त किया जा सकता है, जिससे प्रदूषण को नियंत्रित किया जा सकता है। क्या किया जा सकता है? नियंत्रित किया जा सकता है। और सुरक्षित कचरे का निस्तारण करना चाहिए। रेडियोधर्मी कचरे का सुरक्षित निस्तारण करते समय इसका दीर्घकालिक प्रभाव का ध्यान रखना चाहिए कि आगे लंबे समय तक इसका प्रभाव रहेगा, इसलिए उसे सही तरीके से, सही ढंग से सुरक्षित निस्तारण करना चाहिए। ठीक है, अब देखिए अपशिष्ट ठोस, तरल, बायोमेडिकल, जोखिमपूर्ण इलेक्ट्रॉनिक अपशिष्ट तत्व का मतलब होता है कि उपयोग के बाद बेकार और निर, निर, निर्धारक पदार्थ को कहा जाता है। इन पदार्थों को उनके प्राकृ उनके प्रकृति और स्वरूप के आधार पर ठोस, तरल आदि में विभाजित किया जा सकता है। यह पदार्थ प्रदूषण की गंभीर समस्या बन गया है। जो रेडियोधर्मी जो प्रदूषण है ये गंभीर समस्या बन गया है, जिससे पर्यावरण और सभी जीवों को प्रभावित हो रहा है, यानी कि प्रभावित कर रहा है। ठीक है, इतना आपको अच्छे से समझ आ गया ना। अब देखिए विभिन्न प्रकार के अपशिष्ट, देखिए क्या क्या अपशिष्ट हैं विभिन्न प्रकार के। तो धात्विक ठोस अपशिष्ट, इसमें क्या होता है, कांच के डिब्बे, बोतल, क्रॉकरी, लोहा आदि शामिल होते हैं। और अधात्विक ठोस अपशिष्ट, इसमें क्या होते हैं, पैकिंग का अपशिष्ट, कपड़ा, रबड़, काष्ठ, चमड़ा, खाद्य पदार्थ आदि शामिल होते हैं। और जो भारी ठोस अपशिष्ट होते हैं इसमें मशीनों के पार्ट, फर्नीचर के टुकड़े, टायर आदि शामिल होते हैं। और राख में क्या होता है, काष्ठ, कोयला, उपलों की राख है, उपलों की राख होती है। ये विभिन्न प्रकार के क्या होते हैं, अपशिष्ट होते हैं। गाइस यहाँ पर सारा कुछ आपको डिटेल में पढ़ाया जा रहा है, पॉइंट टू पॉइंट हर एक चीज आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया जा रहा है। अब जिस तरह का Paper 1 आ रहा है UGC NET exam में, जिस तरह का Paper 1 आ रहा है, यदि आप ऊपर ऊपर पढ़ेंगे तो देखिए बिल्कुल भी आपका एग्जाम क्लियर नहीं होगा। आपको डिटेल में सारा कुछ पढ़ना है, प्रदूषण से लेकर इन्वायरमेंट में। देखिए pde यानी कि People Development Environment एक कॉम्प्लिकेटेड यूनिट है और ये यूनिट कहा जाता है कि यहाँ से कहीं से भी क्वेश्चंस बन जाते हैं, कहीं से भी क्वेश्चंस बन जाते हैं। ठीक है, तो इसको बहुत डिटेल में पढ़ने की जरूरत है, पीडी को बहुत डिटेल में पढ़ने की जरूरत है। और मैंने यहाँ पर दो क्लास ली है, ये हमारी तीसरी क्लास है और सारा कुछ Syllabus के अकॉर्डिंग डिटेल में आपको पढ़ाया जा रहा है। आप Syllabus उठाकर देख लीजिए और इन क्लासेस को देख लीजिए, सारा कुछ Syllabus के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर दिया जा रहा है।
अब देखिए मृत जीव पशु यानी कि कुत्ता, बिल्ली, जंगली जानवर भी आदि, और कृषि जन्य अपशिष्ट यानी कि भूसा, खाद, पत्तियां, जो डंड जल, अनाज आदि, डंड जल, अनाज आदि और मल मूत्र ग्रामीण नगरीय क्षेत्रों में उत्सर्जित मल मूत्र और उद्योग जन्य अपशिष्ट यानी कि नाभिकीय कचरा, कोयला, राख, रासायनिक तत्व आदि और जो चिकित्सा अपशिष्ट यानी कि जो हॉस्पिटलाइजेशन अपशिष्ट हैं वो क्या है, शारीरिक अंग, सीरीज, नली, दवाओं के पैकेट आदि क्या है, ये क्या है, अब विभिन्न प्रकार के अपशिष्टों के प्रकार हैं। समझ गए ना। मृत जीव पशु हो गया, कृषिजन्य अपशिष्ट हो गया, मलमूत्र हो गया, उद्योगजन्य अपशिष्ट और चिकित्सा अपशिष्ट, ये सारा कुछ क्या है, विभिन्न प्रकार के अपशिष्ट होते हैं। अब है वैश्विक तापन। वैश्विक तापन, तो वैश्विक तापन क्या होता है? वैश्विक तापन क्या होता है? तो देखिए वैश्विक तापन का अर्थ है पृथ्वी के तापमान में बढ़ोतरी। ठीक है, वैश्विक तापन का अर्थ है कि पृथ्वी के तापमान में, तापमान में सॉरी पृथ्वी के तापमान में बढ़ोतरी ही वैश्विक तापमान है। और वैश्विक तापन है, पृथ्वी सूर्य की किरणों से ऊष्मा प्राप्त करती है। सबसे पहली बात मालूम है आपको अच्छे से, पृथ्वी क्या करती है, सूर्य के किरण, सूर्य की किरणों से ऊष्मा प्राप्त करती है। वायुमंडल में उपस्थित हरित ग्रह गैसों के कारण कुछ किरणें पृथ्वी की सतह पर वापस आने सॉरी वापस नहीं जा पाती है, जिससे ताप तापमान बढ़ता जाता है। क्या होता है, तापमान बढ़ता ही जाता है। मतलब वायुमंडल में उपस्थित जो हरित ग्रह गैसों के कारण कुछ किरणें कुछ किरणें पृथ्वी की सतह पर वापस नहीं जा पाती है, जिससे क्या होता है, तापमान बढ़ता है, जिसका परिणाम स्वरूप समुद्र स्तर में वृद्धि होती है। ठीक है, बर्फ के पिघलने, बर्फ पिघलते हैं, जो ग्लेशियर होता है वो पिघलता है। महासागरीय प्रभाव में परिवर्तन और खाद जो खाद्यान्न उत्पादन की समस्या आदि होती है। महासागरीय प्रभाव में परिवर्तन होता है और खाद्यान्न की उत्पादन में क्या होती है, समस्या आती है, समस्या आदि उत्पन्न हो जाती है। ठीक है, अब देखिए वैश्विक तापमान के तापन के प्रभाव, सॉरी वैश्विक तापन के प्रभाव क्या प्रभाव हैं, वैश्विक तापन के क्या प्रभाव हैं। बर्फ के पिघले हुए समुद्र स्तर की वृद्धि के कारण पर्यावरण पर बुरा प्रभाव पड़ता है। यानी कि जो ग्लेशियर होता है, जो बर्फ होता है, वो क्या होता है, पिघलता है, जिससे क्या होता है, समुद्र स्तर की, समुद्र की स्तर, स्तर में वृद्धि होती है, समुद्री स्तर में वृद्धि होती है और जिस कारण क्या होता है, पर्यावरण पर बुरा प्रभाव पड़ता है। ठीक है, महासागरों के प्रभाव में परिवर्तन समुद्री तंत्र को प्रभावित करता है। क्या करता है, समुद्री तंत्र को महासागर के प्रभाव में परिवर्तन के कारण क्या होता है, समुद्री तंत्र को प्रभावित करता है और तटवर्ती क्षेत्रों के लोगों के लिए समस्याएं पैदा करता है। ठीक है, खाद्यान्न उत्पादन में कमी, पौधों में रोग और कीट प्रभावी प्रभावित होने के कारण क्या होता है, खाद्य सुरक्षा का असर पड़ता है। क्या होता है, खाद्य सुरक्षा का असर पड़ता है। जीवाणुओं के प्रकोप, जीवाणुओं के प्रकोप में वृद्धि होती है जिससे मानव स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है। जीवाणुओं के प्रकोप में वृद्धि होती है सबसे पहली बात, और जिससे क्या होता है, मानव स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है। विश्व के देशों के संबंध में वैश्विक तापन पर तापन के प्रभाव पड़ सकते हैं, यानी कि विश्व के देशों के संबंध पर भी वैश्विक तापन के प्रभाव पड़ सकते हैं। ठीक है, इतना आप समझ गए ना। जीवाणु के प्रकोप में वृद्धि होती है जिससे मानव स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है और विश्व के बहुत सारे देशों के संबंध पर भी वैश्विक तापन का प्रभाव पड़ सकता है या पड़ता है। ठीक है, समझ गए ना वैश्विक तापन का प्रभाव क्या है। तापन को नियंत्रित करने का नियंत्रित करने का उपाय। गाइज अब क्लास कंप्लीट होने वाली है, बस जस्ट कंप्लीट होने वाला है। हाँ, पीडीएफ आपको मिल जाएगा, मिल जाएगा पीडीएफ आपको, ठीक है, वो मैं आपको अभी बताता हूँ पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगा। देखिए पहले पढ़ लेते हैं। तापन को नियंत्रित करने का करने के उपाय। नए ऊर्जा स्रोतों का उपयोग करना चाहिए, जैसे कि पवन ऊर्जा और सौर ऊर्जा। ठीक है, तापन को नियंत्रित कैसे किया जा सकता है, हमें क्या करना है, नए ऊर्जा स्रोतों का उपयोग करना चाहिए, जैसे पवन ऊर्जा हो गया, सौर ऊर्जा हो गया। वनस्पति क्षेत्रों को बढ़ावा देना चाहिए क्योंकि वे CO2 को CO2 को अवशोषित करती है। ठीक है, वनस्पति क्षेत्रों को बढ़ावा देना चाहिए जिससे क्या हो, CO2 को अवशोषित कर सके। ठीक है, नाइट्रोजन खादों का प्रयोग कम करना चाहिए ताकि उत्सर्जन कम हो। नाइट्रोजन खादों का उपयोग बहुत कम करना चाहिए जिससे क्या हो, उत्सर्जन कम हो। और निःशेष तेल गैस के उपयोग को कम करना चाहिए। ठीक है, निःशेष जो तेल के उपयोग हैं, गैस के उपयोग को कम करना चाहिए ताकि तापमान के न्यूनीकरण में मदद मिल सके। ठीक है, तापमान का जो न्यूनीकरण है यानी कि न्यूनीकरण है उसमें क्या हो सके, मदद मिल सके, मतलब तापमान बहुत कम करने में मदद मिल सके, बहुत कम होने में मदद मिल सके। तो गाइस देखिए, कंटिन्यू क्लास आपकी क्यों नहीं हो पा रही, क्योंकि यहाँ पे सर्वर प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा चल रही है। कोशिश है कि अक्टूबर से आपकी क्लास कंटिन्यू चलेगी, जब हम P Y Q M C Q solve करेंगे पेपर वन के ज्योग्राफी के, तो कोशिश रहेगी कंटिन्यू चले। और देखिए आपको इस क्लास की पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी, इस टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। This is study, आपको इस टेलीग्राम को this is study Telegram पे सर्च कीजिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए। यहाँ पर सारी क्लासेस की पीडीएफ प्रोवाइड कर ली गई है। देखिए डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन पर जाइए, लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम का, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और इंस्टाग्राम पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं कर सकते हैं, फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं। गाइस देखिए आज की क्लास आपकी यहीं तक।